और आज का lecture पूरे का पूरा सिर्फ 1D की उपर फेस्ट है मैं 2D पर जाऊंगा ने, 2D, next lecture सिर्फ 2D पर है तो आज हम सरफ 1D की ही प्रैक्टिस करेंगे तो 1D collision के अंदर point number one, हमने start किया था elastic या perfectly elastic बात एकी है elastic या perfectly elastic बात एकी है तो क्या है ये collision? इसमें rule number one, हमने ये discuss किया था कि चाहे कोई भी collision हो linear momentum तो हमेशा constant रहेगा ही रहेगा तो और कुछ हो ना हो, आप कम से कम ये equation तो किसी भी numerical में लगा ही सकते हो point number one इससे अगर बात ना बने तो point number two, half m1 u1 square half m2 u2 square half m1 v1 square half m2 v2 square आप ये भी लगा सकते हो और अगर इससे भी बात ना बने तो कोई बात नहीं तीसरी technique हमारे पास क्या है हम v1 and v2 के वो जो दो बड़े बड़े formula था उससे अपना numerical solve कर सकते हैं क्योंकि वो जो दो formula थे v1, v2 वो इन दोनों को solve करके ही बनाए गए थे तो या तो आप ये यूज़ कर लो अगर नहीं करना तो v1, v2 के formula यूज़ कर लो ठीक है तो चार तरीके हैं पांचमा तरीका जिन question में elastic collision है पर masses गायब है, mass नहीं given तो आखरी तरीक है restitution तो उसमें फिर तुम e का formula यूज़ कर लो v2 minus v1 u1 minus u2 और perfectly elastic collision में e को क्या put कर दो? बस और कोई तरीका नहीं है हाँ, अगर energy transfer निकाल नहीं है तो एक body में दूसरी body को कितनी energy transfer की provided दूसरी body rest पे है तो energy या fraction of energy transferred का formula था 4k 1 plus k का whole square मेरे हिसाब से इससे जादा हमने और कुछ की आने पिलके lecture में तो कोई भी numerical इन technique से solve हो सकता है जाद तट काम आने वाली technique एक तो यह है और एक यह है यह जादा चलती है V1, V2 के formula भी चलते हैं और momentum conservation भी चलते हैं फिर मैंने यह सिखाया कि अगर मान लो आपकी जो collision है वो inelastic collision है तो inelastic collision के अंदर आपने क्या करना है inelastic collision में पहली equation यह तो लगानी ही लगानी है यह लोग पहली equation यह तो लगानी लगानी है दूसरी equation energy की इसमें नहीं लगती V1, V2 के formula हमारे पास नहीं है तो तुम दूसरी equation क्या लगाऊगे V2-V1 U1-U2 इन दोनों को simultaneously equations को use करके आप V1, V2 की value को निकाल सकते क्यों कोई shortcut ने, कोई कुछ नहीं बस यह आंसरा जाएगा तो यह second technique हो गई perfectly inelastic collision perfectly inelastic collision के अंदर क्या rule है, दो bodies will stick together और common velocity से move करेंगी तो जब भी stick together and common velocity से movement होगी तो जैसे second body किस पर पड़ी होई है, at rest तो यह combine होके will move with a common velocity, पहला तरीका इसमें सिर्फ और सिर्फ momentum conservation ही है और कुछ नहीं है तो इसमें लगेगा momentum conservation m1 u1 plus 0 is equal to m1 plus m2 into vc, यहां से vc निकाल लेना answer क्या यह method सबको समझ में आ रहा है, और मेरे पास कुछ नहीं है बताने के लिए आज का पूरा lecture सिर्फ इसके उपर based है बस और कुछ नहीं है तो क्या यह step यहां तक clear है what doubt is me